क्या ब्रिजभुषन सिंग ने पप्पु यादो का उड़ाया मज़ाग पप्पु यादो का नाम लिए बीना कहा बाहु बली बनते हैं और सुरक्षा मांग रहे हैं लौरेंस बिष्णोई की पप्पु यादो को धमकी वाले मामले में बीजेपी ने तंज कसना शुरू कर दिया है यूपी के कैसर गंज के पुर्व सांसत बिजभुषन सरन सिंग ने बिहार के पुर्निया के सांसत पप्पु यादो का जम कर मजा कुराया है हालां कि बिर्जभोशन सिंग ने जो बयान दिया है उसमें पप्पु यादो का नाम तो नहीं लिया गया है लेकिन उनके बयान को सुनकर ये कयास जरूर लग रहे हैं कि उनका ये बयान पप्पु यादो को लेकर ही है दरसल पुर्वसांसद बिरिज बुरुशन सिंग ने कहा है कि बिहार के एक नेता बाहुबली तो बनते हैं लेकिन अब सुरक्षा मांगते फिर रहे हैं वो ऐसे बयान क्यों देते हैं जिससे कि उनको सुरक्षा ही मांगनी पड़े पुर्व सांसद सिंग ने ये बयान तब दिया जब वो अपने समर्थकों से अपने पैतरिक आवास पर मुलाकात कर रहे थे पुर्व सांसद यहीं नहीं रुके उन्होंने आगे कहा कि बिहार के एक बावबली नेता है जो हर विशय पर बोलते हैं लेकिन अब सुरक्षा मांग रहे हैं तो फिर ऐसा बयान ही क्यों दिया था कि सुरक्षा की गुहार लगानी पड़े आज कल जिसको भी देखो वो टिप्रनी करने में जुट जाता है लेकिन जब मामला गड़बर हो जाता है तो वो सुरक्षा मांगने लगता है पुर्व सांसद सिंग ने सरकार से अपील भी की है कि इस सारी चीजों पर रोक लगनी चाहिए ऐसे लोगों को सरकार की तरब से सुरक्षा नहीं मिलनी चाहिए साथ ही देश, समाज, धर्म और व्यक्ति विशेश पर बोलने वाले लोगों पर रोक लगनी चाहिए क्योंकि समाज में नफरत फैलाने वालों पर रोक लगनी जरूरी है जाहिरे सिंग ने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनके बयान से साफ है कि वो पुर्णिया के सांसत पपु यादो के बारे में ही बात कर रहे थे क्योंकि हाल ही में लोरेंस विश्णोई के बारे में पपु यादो ने बयान दिया था कि वो चाहे तो तुरंद विश्णोई के गैंग को समाप कर देंगे जिसके बाद ये मामला बढ़ा क्योंकि पपु यादो की इस बयान के बाद उनको धमकिया मिलने लगी थी लगातार मिल रही धमकियों के बाद पपु यादो ने जेट प्लस सुरक्षा की मांग की है पपु यादो के कारियाले के सचीव ने केंद्र सरकार से गुहार लगाई है कि पूर्णिया सांसद यादो को जेड पलस सुरक्षा दी जाए क्योंकि उनको बार-बार माफियाओं से पहले भी कई धमकिया मिल चुकी है पप्पु यादो के कारियाले के सचीव ने केंद्रिय ग्रेमंतरी अमित शाह से अपिल की है कि जल्द से जल्द जड्द पुलस सुरक्षा दी जाए अब जरा पप्पु यादो के बयान पर भी नज़र डाल लेते हैं दरसल बाबा सिद्दकी की जान ले लेने के मामले में पप्पु यादो ने बयान दिया था कि लौरेंस विश्णोई दो टके का क्रिमिनल है साथ ही सांसद ने ये दावा भी कर दिया था कि अगर कानून उनको परमिशन दे तो वो महज 24 घंटे में लौरेंस के नेटवर्क को खत्म कर देंगे लेकिन जिस तरीके से पुर्व सांसद ने बयान दिया है क्या यहां ये सवाल ने उठ था सुरक्षा मांगना तो कानूनी प्रकिरिया के दाएरे में आता है ऐसे में यादों ने सुरक्षा की मांगकर कौन सा गलत या फिर कायराना काम किया है लेकिन जिस तरीके से पुर्व सांसद ब्रिजभूशन का बयान आया है क्या ये जाहिर नहीं करता कि वो जाने अंजाने में लौरेंस बिश्णोई गैंक की तरफ से दी गई धमकी का समर्थन कर रहे है इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें इस खबर मस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे वन इंडिया हिंदी के साथ